नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों, भारतीय संविधान का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है अनुच्छेद, और अनुच्छेद से रिलेटेड हर एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम अनुच्छेद से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, ये जो 25 क्वेश्चन है ये काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इन क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे। और दोस्तों, कहने के लिए तो ये 25 क्वेश्चन रहेंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ पर 100 से ज़्यादा फैक्टों को बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न मूल अधिकारों में से कौन सा एक मूल अधिकार भारतीय नागरिकों को तो उपलब्ध है पर भारत में रहने वाले विदेशियों को नहीं? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पोस्ट करके अपना आंसर लगाएं। इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं सभी को समझाऊंगा। तो देखिए, एक मूल अधिकार है वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, और ये जो मूल अधिकार है इसका वर्णन किया गया है अनुच्छेद 19 में, ठीक है, आर्टिकल 19 में इसका वर्णन किया गया है। और ये जो वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है ये केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, जो भारत में विदेशी रहते हैं इनको ये मूल अधिकार प्राप्त नहीं होता, ठीक है। हम बात करें यदि मूल अधिकारों की, तो जो मूल अधिकार हैं ये हमारे संविधान के भाग 3 में वर्णित किए गए हैं। कौन से भाग में वर्णित किए गए हैं? भाग 3 में। और अनुच्छेद 12 से लगाकर अनुच्छेद 35 तक इनका वर्णन किया गया है, ठीक है, तो इनको भी आप याद रखेंगे। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधी प्रावधान किया गया है? तो नागरिकता संबंधी प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 5 से लगाकर अनुच्छेद 11 तक। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अनुच्छेद 1 से 5 तक इसमें क्या वर्णन किया गया है? तो इसमें भारत जो है राज्यों का संघ होगा और भारत की सीमा वगैरह का वर्णन किया गया है। और यहाँ पर अनुच्छेद 12 से 35 तक अभी मैंने आपको बताया है कि इसमें मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है, ठीक है। किस चीज़ का वर्णन किया गया है? मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। और जो मौलिक अधिकार हैं ये कहाँ से लिए गए हैं? तो ये अमेरिका से लिए गए हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन भी बनता है। और अनुच्छेद 36 से अनुच्छेद 51 तक यहाँ पर क्या वर्णन किया गया है? तो इन अनुच्छेद में नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है, ठीक है। और हमारे संविधान में नीति निर्देशक जो तत्व हैं वो कहाँ से लिए गए हैं? तो वो आयरलैंड से लिए गए हैं। ये सारे फैक्ट पूछे जाते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष अपने कास्टिंग वोट का प्रयोग कब करता है? तो देखिए, कास्टिंग वोट इसको निर्णायक मत भी कहा जाता है, ठीक है, ध्यान देना, ये पूछा जाता है निर्णायक मत के नाम से। तो जो कास्टिंग वोट है इसको निर्णायक मत भी कहा जाता है। और जो लोकसभा अध्यक्ष है ये अपने निर्णायक मत का प्रयोग करता है जब वोट बराबर बराबर के नाते टाई हो गए हों। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए, जो लोकसभा अध्यक्ष होते हैं वो आर्टिकल 101, ठीक है, आर्टिकल 101 के तहत लोकसभा अध्यक्ष अपने निर्णायक मत यानी कि कास्टिंग वोट का प्रयोग केवल तभी करेगा जब किसी विषय में मतदान हुए हों और वो मतदान बराबर हो गए हों, ठीक है, तो याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के तहत राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? तो जो राज्यों के राज्यपाल होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो अनुच्छेद 155 के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा, ये जो अनुच्छेद एक सौ तिरपन लिखा है ये भी पूछा जाता है। तो अनुच्छेद एक सौ तिरपन में लिखा है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा और साथ ही एक राज्यपाल एक से अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में भी नियुक्त किया जा सकता है। आप लोगों ने देखा होगा कि कई बार जो राज्यपाल है वो दो राज्यों के लिए भी नियुक्त किया जाता है, ठीक है। तो ये भी अनुच्छेद एक सौ तिरपन में लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राज्यपाल द्वारा पदच्युत नहीं किया जा सकता? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये कई बार रिपीट हुआ है। तो देखिए, राज्यपाल द्वारा पदच्युत नहीं किया जा सकता तो जो राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य होते हैं और अध्यक्ष होते हैं इनको राज्यपाल नहीं हटा सकता। देखिए, मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। राज्य लोक सेवा आयोग यानी कि जो स्टेट पीएससी के अध्यक्ष और सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो उनकी नियुक्ति तो करता है राज्यपाल। कौन करता है? उनकी नियुक्ति राज्यपाल करता है। लेकिन यदि कोई विवाद हो जाए तो विवाद की स्थिति में राज्यपाल उन्हें पदच्युत यानी कि हटा नहीं सकता। तो इनको विवाद की स्थिति में कौन हटाएगा? तो जो स्टेट पीएससी के सदस्य और अध्यक्ष होते हैं इनको विवाद की स्थिति में राष्ट्रपति हटाएगा। कौन हटाएगा? राष्ट्रपति हटाएगा, ठीक है। और इसका वर्णन किया गया है अनुच्छेद 317 में कि यदि कोई विवाद की स्थिति हो जाए तो ऐसी स्थिति में स्टेट पीएससी के अध्यक्षों को और सदस्यों को राष्ट्रपति पद से पदच्युत कर सकता है। तो ये आर्टिकल भी हमें याद रखना है और इनको कौन नियुक्त करता है और कौन हटाता है, ये सारी बातें हमें याद रखना है, क्योंकि आजकल एग्जाम में इसी प्रकार के क्वेश्चन बनने लगे हैं और स्टूडेंट जो हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है? तो अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है आर्टिकल 29 में। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये अनुच्छेद 29 क्या कहता है? तो देखिए, इसके अनुसार कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रख सकता है और कोई भाषा, जाति, धर्म और संस्कृति के आधार पर किसी भी अल्पसंख्यक को सरकारी शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश से नहीं रोका जाएगा, ठीक है। ये आर्टिकल 29 कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? तो भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है इसका क्षेत्राधिकार संसद के द्वारा विधि बनाकर बढ़ाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और इसका प्रावधान कहाँ किया गया है? तो अनुच्छेद 138 दो में ऐसा वर्णन किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट का क्षेत्राधिकार यदि बढ़ाना है तो संसद के द्वारा विधि बनाकर बढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकसठवें संविधान संशोधन 1988 द्वारा वयस्क मताधिकार की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। वयस्क मताधिकार की आयु किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो सबसे पहले तो आपको याद रखना होगा कि पहले वोटिंग करने की एज कितनी होती थी?
21 वर्ष होती थी, लेकिन ये घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। तो ये किस संविधान संशोधन द्वारा की गई? तो ये इकसठवें संविधान संशोधन 1988 द्वारा की गई, ठीक है। और वयस्क मताधिकार की आयु किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये जो है अनुच्छेद 326 में वर्णित है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय है संसद। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए, अनुच्छेद 11 में स्पष्ट दिया गया है कि संसद को नागरिकता संबंधी विधि बनाने की संपूर्ण शक्ति होगी, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा कि हाल ही में ये सी ए ए जो है ये काफ़ी चर्चाओं में रहा है। तो पूरा का पूरा पावर किसके पास था? संसद के पास था, ठीक है। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं कि नागरिकता संबंधी विधि बनाने की संपूर्ण शक्ति किसके पास है? संसद के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर दस क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत को समाप्त किया गया है? तो छुआछूत को समाप्त किया गया है अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की सिफारिशों पर जोड़ा गया? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो मूल कर्तव्य जोड़े गए थे स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर भारतीय संविधान में बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया। और ये बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? तो ये हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है। और इसके अनुसार भारतीय संविधान में एक नया भाग जोड़ा गया था, ठीक है। नया भाग कौन सा? तो भाग चार का जोड़ा गया था, ठीक है। इसी में मूल कर्तव्य दिए गए हैं और एक अनुच्छेद भी जोड़ा गया था। अनुच्छेद कौन सा? तो इक्यावन का जोड़ा गया था, ठीक है। और इस प्रकार से मौलिक कर्तव्यों की व्यवस्था की गई थी और शुरुआत में दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। लेकिन यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, तो वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या है ग्यारह। तो ये ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य कब जोड़ा गया, ये भी तो क्वेश्चन बनेगा। तो ये जो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है ये दो हज़ार दो में जोड़ा गया था, ठीक है। एक संविधान संशोधन हुआ था, छियासीवां संविधान संशोधन, और ये कब हुआ था? तो ये दो हज़ार दो में हुआ था और इसी के तहत जो है ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। तो ये ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य क्या कहता है? तो जो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है इसके अनुसार छः से चौदह वर्ष के बच्चों के माता पिता और प्रतिपालक उन्हें शिक्षा के अवसर प्रदान करेंगे। तो ये बातें होती हैं, कुछ फैक्ट होते हैं, ये हमें पता भी होना चाहिए और ये परीक्षा में पूछ भी लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद को संविधान संशोधन करने का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? तो संविधान संशोधन करने का अधिकार संसद को है किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है परीक्षा में कि संविधान संशोधन करने की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई? तो ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई थी, ठीक है, इसको भी आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है? तो नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद दो में। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अनुच्छेद एक में क्या लिखा है? तो अनुच्छेद एक में लिखा है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। और अनुच्छेद तीन में क्या लिखा है? तो अनुच्छेद तीन में लिखा है कि जो वर्तमान में राज्य हैं, यदि उनकी सीमाओं में या फिर उनके नामों में कोई परिवर्तन करना है तो ऐसा उल्लेख किया गया है अनुच्छेद तीन में, ठीक है। और अनुच्छेद दो में आपको बता चुका हूँ, यदि किसी राज्य की स्थापना करना है तो उसके संबंध में प्रावधान किए गए हैं अनुच्छेद दो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है। संविधान में केवल एक बार मंत्रिमंडल यानी कि कैबिनेट शब्द का प्रयोग हुआ है और यह जो प्रयोग है यह कहाँ पर या फिर किस अनुच्छेद में हुआ है? तो भारतीय संविधान में केवल एक बार मंत्रिमंडल यानी कि कैबिनेट शब्द का प्रयोग हुआ है और यह प्रयोग हुआ है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, जो अनुच्छेद तीन सौ बावन है ये क्या कहता है? तो इसमें राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में लिखा गया है, ठीक है। और इसमें कहा गया है कि राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कौन कर सकता है? तो राष्ट्रपति कर सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि चवालीसवां संविधान संशोधन होता है। कब होता है चवालीसवां संविधान संशोधन? 1978 में होता है। और 1978 में यह कहा गया कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा तभी करेगा जब मंत्रिमंडल, जब मंत्रिमंडल और कोष्टक में लिखा है कैबिनेट, इस आशय से राष्ट्रपति को लिखित में सूचना दे दे, ठीक है। तो मंत्रिमंडल या फिर कैबिनेट शब्द का प्रयोग पूरे संविधान में केवल एक बार किया गया है। कहाँ पर किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ बावन में किया गया है। और ये भी कब किया गया था? 1978 में किया गया था। याद रखेंगे ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो देखिए मैं आपको बता दूं, अनुच्छेद 331 के तहत राष्ट्रपति लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के सदस्यों को मनोनीत कर सकता है और राष्ट्रपति लोकसभा में एंग्लो इंडियन के केवल दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। कितने सदस्यों को? दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये जो प्रक्रिया है ये प्रक्रिया खत्म करने का सिलसिला हाल ही में चल रहा है। अब ये खत्म होती है कि नहीं होती, मैं आगे Current Affairs के वीडियो में आपको अपडेट, अपडेशन दे दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार करे, किस अनुच्छेद में संदर्भित है? तो ऐसा वर्णन किया गया है अनुच्छेद 48 ए में। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन जो 48 ए है ये क्या है? तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है, ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है। और मैंने आपको बताया था कि जो नीति निर्देशक तत्व हैं ये किस देश के संविधान से लिए गए, तो ये आयरलैंड के संविधान से लिए गए। और जो नीति निर्देशक तत्व हैं ये भारतीय संविधान के भाग चार में इनका वर्णन किया गया है, भाग चार में वर्णन किया गया है। और अनुच्छेद 36 से लगाकर अनुच्छेद इक्यावन तक वर्णन किया गया है नीति निर्देशक तत्वों का। याद रखेंगे, सारी बातें इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति की नियुक्ति संबंधी वर्णन किया गया है? तो राष्ट्रपति की नियुक्ति संबंधी वर्णन किया गया है अनुच्छेद बावन में। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि हम बात करें यहाँ पर अनुच्छेद तिरपन की, तो अनुच्छेद तिरपन में लिखा है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। क्वेश्चन पूछा जाता है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है, तो राष्ट्रपति में निहित होती है, और ये लिखा गया है अनुच्छेद तिरपन में। नेक्स्ट है अनुच्छेद चौवन, तो अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के चुनाव किस प्रकार से होगा ऐसा वर्णन किया गया है, ठीक है। और अनुच्छेद इकसठ, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये पूछा जाता है। तो राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया अनुच्छेद इकसठ में वर्णित की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर अठारह क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में शामिल हैं। तो भारतीय संविधान में शामिल हैं तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और बारह अनुसूचियां। ध्यान रखना है, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, बाईस भाग हैं और बारह अनुसूचियां हैं हमारे संविधान में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर उन्नीस क्वेश्चन है, किसी राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो किसी राज्य की बात हो रही है तो किसी राज्य का प्रथम विधि अधिकारी होता है महाधिवक्ता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और महाधिवक्ता की नियुक्ति संबंधी वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? चूंकि हम अनुच्छेद पढ़ रहे हैं ना, तो अनुच्छेद जरूरी है। तो महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के तहत, ठीक है। और इसी में जो है राज्य के महाधिवक्ता के पद एवं दायित्वों का वर्णन किया गया है। जो महाधिवक्ता है ये राज्य का प्रथम विधि अधिकारी होता है, जो कि राज्य सरकार को विधिक परामर्श देता है। जिस प्रकार केंद्र में महान्यायवादी का कार्य होता है ना, उसी प्रकार में उसी प्रकार से राज्यों में महाधिवक्ता का कार्य होता है, ठीक है। और जो महान्यायवादी है इसकी नियुक्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो इसकी नियुक्ति का प्रावधान किया गया है आर्टिकल 76 में। और जो महाधिवक्ता हैं इनकी नियुक्ति का प्रावधान किया गया है आर्टिकल 165 में, ठीक है। तो दोनों आर्टिकल आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रध्वज फहराने का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रध्वज फहराने का अधिकार संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का में वर्णित है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रध्वज फहराना अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायपालिका नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो न्यायपालिका है ये नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो अनुच्छेद 32 के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अनुच्छेद 32 में क्या लिखा है, तो जो अनुच्छेद 32 है ये संवैधानिक उपचारों का एक महत्वपूर्ण अधिकार है और इसी के माध्यम से यदि किसी व्यक्ति के मूल अधिकारों का हनन होता है तो वह उसके उपचार के लिए सुप्रीम कोर्ट की शरण में जा सकता है। कहाँ पर? वो सुप्रीम कोर्ट की शरण में जा सकता है अनुच्छेद 32 के अंतर्गत। और जो एक और अनुच्छेद है अनुच्छेद 226, ठीक है, तो अनुच्छेद 226 के अंतर्गत वो कहाँ पर जा सकता है? तो वो हाई कोर्ट में जा सकता है यदि उसके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो। और देखिए जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है यानी कि जो अनुच्छेद 32 है, इसको डॉक्टर साहब भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय कहा है। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान का हृदय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने किसको कहा है? तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा है। ये फैक्ट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। नंबर 22 क्वेश्चन है, कौन से अनुच्छेद में ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान किया गया है? तो ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 40 में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति लोकसभा को किस अनुच्छेद के अंतर्गत भंग कर सकता है? अभी तक हमने पढ़ा है कि जो राष्ट्रपति है ये लोकसभा को भंग कर सकता है यानी कि निलंबित कर सकता है। तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत कर सकता है? तो अनुच्छेद 85 के अंतर्गत कर सकता है, याद रखेंगे, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर 24 क्वेश्चन है, भारत की आकस्मिक निधि स्थापित की गई है। तो भारत की जो आकस्मिक निधि है इसकी स्थापना की गई थी वर्ष 1950 में। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता दूं, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के तहत भारत की आकस्मिक निधि की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? 1950 में की गई थी। यह निधि किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए निर्मित की गई थी। नंबर 25 क्वेश्चन है, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट से किस अनुच्छेद के तहत सलाह ले सकता है? सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बार रिपीट होता है। तो देखिए जो राष्ट्रपति हैं ये सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है, ठीक है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो अनुच्छेद 143 के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको समझना होगा कि ये जो सुप्रीम कोर्ट है ये सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है। ऐसा नहीं है कि राष्ट्रपति ने कहा है कि भैया हमें सलाह दो, क्योंकि राष्ट्रपति के पास तो पावर है ना यार, वो अनुच्छेद 143 का प्रयोग करके सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले रहा है, लेकिन सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट के पास भी पावर है कि वो सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है। वो चाहे तो सलाह देगा और ना चाहे तो सलाह नहीं देगा। तो इस प्रकार से हम एक लिंक है, एक ट्रैक है इसको याद करने की। देखिए यहाँ पर एक जो अनुच्छेद है वो क्या है? अनुच्छेद 143, ठीक है। और इसको कोडिंग और डिकोडिंग की भाषा में आप लोगों ने बचपन में या फिर कभी ना कभी तो यूज़ किया होगा। इसको क्या बोलते हैं? तो इसको हम बोलते हैं आई लव यू. क्या बोलते हैं? आई लव यू बोलते हैं मैसेज या फिर नॉर्मली भाषा में, ठीक है। तो देखिए जब क्या होता है, कोई लड़का या फिर कोई लड़की किसी को प्रपोज करती है, ठीक है, तो प्रपोज करने का क्या आशय होता है कि हम आपकी राय जानते हैं, हम आपकी सलाह जानते हैं। देखो भैया, हम तो आपसे लव करते हैं, आप करते हैं कि नहीं करते? अगर करते हैं तो यस करो, अदरवाइज आप बाध्य नहीं हैं। जैसे यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है, उसी प्रकार से जिस बंदे को या बंदी को आप प्रपोज कर रहे हैं वो भी एग्री होने के लिए, यानी कि आपका प्रपोजल एक्सेप्ट करने के लिए बाध्य नहीं है। वो चाहे तो हाँ बोल सकता है, अदरवाइज उसके पास पावर है कि वो नो बोल सकता है। तो इस प्रकार से आप याद यदि करेंगे तो लाइफ में ये आर्टिकल, ये अनुच्छेद कभी नहीं भुला पाएंगे। और देखिए दोस्तों, आजकल जो Gk GS का लेवल है इतना हाई हो गया है कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ से तो आपको रिलेट करना होगा, तभी आप उन चीज़ों को लाइफ टाइम तक नहीं भुला पाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बने? आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। यदि आप चाहें तो प्रधानमंत्री पद के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं या फिर जो भी इस क्वेश्चन का आंसर हो उसके बारे में डिटेल लिख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट ज़रूर किया करें और इस वीडियो को अपने स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों इसी प्रकार के मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो बनाता रहता हूं, तो आप हमारे पुराने वीडियो भी देख सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करके। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिलेगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो आप कहीं से भी हमारे वीडियो देख सकते हैं। या फिर अभी आपको स्क्रीन पर तीन इंपॉर्टेंट वीडियो दिख रहे होंगे, उनको देख लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।